तो भाई आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को होली की ढेर ढेर सारी शुभकामनाएं। मुझे नहीं पता ये वीडियो आप होली के पहले देख रहे हो या फिर होली के बाद देख रहे हो, लेकिन होली की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। वेल आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सात ऐसे documents जो आपको Traffic Police अगर रुका रही है चेक नाके पे या फिर कोई Anti theft checking चल रही है उस वजह से आपको रुका सकती है Road पे। सात ऐसे documents मैं आपको बताऊंगा जिसके होने पर बिल्कुल भी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। इन documents में चार Basic documents है और तीन एडवांस लेवल के documents है जो वीडियो के आखिर तक आपको पता चल जाने वाला है। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस वीडियो को आप सभी से शेयर करने के लिए। आइए आराम करते हैं। और गाइस, तो सबसे जो पहला वाला डॉक्यूमेंट है वो है रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट यानी कि आरसी। इस डॉक्यूमेंट को मैं बाय the way बता दूं कि ये बहुत ही Mandatory है। इसमें जो है इस सारी जानकारी होती है, पुलिस को बेसिकली पता चल जाता है कि आपके documents को देख करके गाड़ी के जो बाकी के details है वो सारा सब कुछ उसमें आ, मिल जाता है। अगर पुलिस ने आपको पूछा आपका आरसी दिखाने के लिए और इसे अगर आप शो नहीं कर पा रहे हो तो यहाँ पे जो जुर्माना है वो 2000 से 5000 तक का भी हो सकता है और ये डिपेंड भी करता है आपके जो आरटीओ एरिया है, आरटीओ ऑफिस है, उसके हिसाब से जो है जुर्माना बताया जाएगा आपको। आरसी का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें। जो दूसरा वाला डॉक्यूमेंट है वो है पोल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट, जिसे पीयूसीसी कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट documents है और अक्सर होता भी ये है कि पीयूसी आपका ख़त्म हो जाता है और फिर आप बहुत रश करते हो यहाँ वहाँ और सोचते हो कि भाई मुझे अगले कोई चेक नाके में कोई पुलिस मुझे चेक ना कर ले। एक इंपॉर्टेंट मैं चीज़ आपको बताना चाहूँगा, जो बी एस सिक्स की गाड़ियाँ होती है फ़ेज़ वन या फिर फ़ेज़ टू की, इन गाड़ियों की भी ज़रूरी है पीयूसी चेक कराना और इसका डॉक्यूमेंट बनाना, यानी कि पीयूसी सर्टिफिकेट बनाना। नई गाड़ी अगर आप ले रहे हो, नए बायर हो, तो आपको तुरंत बनाने की ज़रूरत नहीं है। छः महीने के बाद आप जो है पीयूसी सर्टिफिकेट को आप बना सकते हो। छः महीने के बाद या छः महीने के अंदर आप इसको बना सकते हो। और पीयूसी जो सर्टिफिकेट है आप टाइम टू टाइम बनाते हो या नहीं वो भी कमेंट में कर देना, क्योंकि अगर आप नहीं बना रहे हो तो एक हज़ार से लेकर के दस हज़ार तक का जो है फ़ाइन चालान आपको भरना पड़ सकता है। अगला जो डॉक्यूमेंट है वो है इंश्योरेंस पॉलिसी।
अब भैया इंश्योरेंस पॉलिसी तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मेरे भी बहुत सारे किस्से हैं, किसी और दिन बताऊंगा। एमवीए जो है motorcycle व्हीकल एक्ट के अनुसार जो है एटलीस्ट थर्ड पार्टी होना ज़रूरी, एटलीस्ट, क्योंकि फर्स्ट पार्टी में बहुत ज़्यादा महंगा पड़ सकता है, थर्ड पार्टी थोड़ा सा सस्ता सुस्ता आ जाता है। तो एटलीस्ट इसके लिए बोला जा रहा है कि थर्ड पार्टी होना चाहिए, क्योंकि अगर आपने फर्स्ट पार्टी या फिर थर्ड पार्टी नहीं बनाया तो आपको जो है मोटा जुर्माना भरना पड़ सकता है। चौथे documents पे बात करते हैं। तो जो चौथा वाला डॉक्यूमेंट है वो है ड्राइविंग लाइसेंस यानी कि डीएल। अगर आपके पास बाई चांस ये डॉक्यूमेंट नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, आपको पाँच हज़ार तक का भी जुर्माना भरना पड़ सकता है। घर से आप बाहर निकल रहे हो, आपके हाथ में motorcycle या स्कूटर की चाबी है, कार की चाबी है, तो जेब में लाइसेंस होना Mandatory है। अब बढ़ते हैं अगले डॉक्यूमेंट पे, जो है यूआईडी कार्ड, आईडी कार्ड बोल लो या आधार कार्ड बोल लो। इसका एक मज़ेदार किस्सा है, तो मैं आपको सिचुएशन के हिसाब से मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आप गाड़ी चला रहे हो और वो गाड़ी आपके पिताजी, माताजी, भैया या फिर आपके बहन के नाम से वो गाड़ी रजिस्टर्ड है, ये सिचुएशन है समझ लीजिए, और आप उस गाड़ी को चला रहे हो। इस सिचुएशन में आप क्या कर सकते हो, जो ऊपर के जो मैंने चार documents आपको बताए वो documents तो आपको बतानी ही है, ठीक है, लेकिन इसके अलावा जो है आपको यूआईडी भी दिखाना पड़ सकता है, ये भी आपको कैरी करना है आपके साथ में, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्पेशली इन केस जब आप अपने फादर, मदर, ब्रदर या सिस्टर का रजिस्टर्ड नाम से गाड़ी चला रहे हो। अब सिचुएशन टू पे चलते हैं। सिचुएशन टू ये है कि फैमिली के बाद अगर आप किसी अपने फ्रेंड का या फिर किसी अन्य रिलेटिव का अगर आप रजिस्टर्ड गाड़ी चला रहे हो, उस सिचुएशन में क्या करते, क्योंकि उसमें तो आपका जो सरनेम है वो मैच नहीं होने वाला है। तो मैं आपको बताता हूँ कि उस वाले सिचुएशन में क्या करना पड़ता। तो आपको जो है ऐसे सिचुएशन में आपका जो गाड़ी है उसके original documents आपको रेडी रखने होते हैं, ठीक है। जो पहले मैंने चार documents बताए वो तो आपको रेडी रखने ही हैं। उसके साथ साथ अगर गाड़ी आपके नाम पे रजिस्टर्ड नहीं है, आपके रिलेटिव या फिर फ्रेंड के नाम से रजिस्टर्ड है, तो उस वक्त जो है आपको गाड़ी का जो original documents है वो आपको रेडी रखने हैं। अब बढ़ते हैं अगले वाले डॉक्यूमेंट पे। ये डिजिटल कॉपी के तौर पे मैंने इसको बनाया है। अभी तक जो भी आपने documents सुने पॉइंट्स में वो सारे जो है फिजिकली पेपर फॉर्म में था। डिजिटल कॉपी में क्या होगा कि आपको एक या दो ऐप्स में रखना पड़ेगा। अब ये कौन से ऐप्स में आपको बता देता हूँ। इंडियन गवर्नमेंट के दो ऐप्स ऑलरेडी फ़ोन में आपके प्ले स्टोर में, ऐप स्टोर ये मिल जाने वाला है। तो ये जो दो ऐप्स है वो है mparivahan और जो दूसरा वाला है वो डिजी लॉकर है।
ये मैं भी यूज़ करता हूँ पिछले कुछ सालों से। जो सारे documents है ministry of transport government of India के हिसाब से, इन जो सारे documents है, जो मतलब जो मैंने अभी बताया वीडियो में, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आपका आरसी हो गया, पीयूसीसी हो गया, कुछ टैक्स documents है, गाड़ी का जो हेल्थ है उसका कोई अगर डॉक्यूमेंट है, तो ये जो सारे documents है आप इस mparivahan और डिजी लॉकर ऐप में सेव कर सकते हो। और पुलिस अगर कोई चेक नाका में आपको रुका रही है, चेकिंग के दौरान आप अपना जो फ़ोन है निकाल करके इन ऐप्स के थ्रू आप उनको बता सकते हो। तो ये बिल्कुल ही legal है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब बढ़ते हैं अगले वाले पॉइंट पे, जो आखिरी पॉइंट है, सातवां पॉइंट, ज़ेरॉक्स यूज़ करे या original documents यूज़ करे। तो होता ये है कि अगर मान लीजिए आप रास्ते में निकले हो और आपको, आपके पास जो documents है वो ज़ेरॉक्स पड़ा है और आपने उसे Traffic Police के पूछने पे आपने उसे बताया, शायद आपको छोड़ दिया जाए अगर आप अपने आरटीओ के दायरे में हो। ये भी डिपेंड करता है उस Traffic Police पे या फिर जो पुलिस आपको चेक कर रही है, आपके documents check कर रही है उन पे। अगर आप जो गाड़ी चला रहे हो आपके खुद के नाम से रजिस्टर्ड है तो वो शायद आपको छोड़ दे, आप अगर अपने आरटीओ के दायरे में हो। लेकिन इसमें एक और Mandatory चीज़ ये है कि अगर आप अपना जो ज़ेरॉक्स डॉक्यूमेंट से लेकर के चल रहे हो तो वो एमवीए के अनुसार, मोटर व्हीकल एक्ट के अनुसार आपके आरटीओ के गजेटेड ऑफिसर के द्वारा वो अटेस्टेड होना आवश्यकता है, बहुत ही ज़रूरी है, Mandatory है। वो अगर अटेस्टेड नहीं है तो वो बिल्कुल भी माना नहीं जाएगा और आपको जो है फ़ाइन भरना पड़ सकता है। और अगर सो ये कुछ पॉइंट्स थे, सात पॉइंट्स documents के बारे में, एंड I am sure आपको अभी बिल्कुल भी डरना नहीं है। आप बेझिझक अगर आप लीगली ये सारे पेपर्स, ये सारे documents और ये सारे रूल्स आप फॉलो कर रहे हो तो I am very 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 sure कि आपको डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए नीचे कमेंट करके, और क्या आपको इन सारी चीज़ों के बारे में पता था वो भी एक बार ज़रा कमेंट कर लीजिए। और कोई चीज़ अगर मैंने मिस कर दी हो तो वो तो आपको ज़रूर से कमेंट में बताना है। और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा उस पर कमेंट कीजिए और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।